धर्मांतरन का आरोप लगाने वाले हिंदू समाज के कारेकर तको मिली जान से मार दिये जाने की धमकी उसके बाद कल रात को हिंदू संगठन के कारेकर तमेगापुरा निवासी रमेश घिरवाल को मोबाइल पर आरोपी अनिल पिता गंगाराम के भाई जैराम पिता गंगाराम निवासी करम तलाई के द्वारा जान से मारने की धमकी दी गई जिसको लेकर आज हिंदू जागरण मन्चेवं संपून हिंदू समाज ने विरोध स्वरू प्रहली निकालते हुए नाल छाथाना प्रभारी को ग्यापन सवप आगया ग्यापन में बताया गया कि क्षेतर के मियामपुरा, मेघापुरा, करम तलाई, भुराखुआ, साल्यामौल, दुर्गापुरा क्षेतर में इसाई मशनरी द्वारा आर्थिक प्रलोभन वविमारी ठीकर देने के नाम पर प्रतेक्र विवार इशू प्रार्थना करवाई जा रही है और हिंदू धर्म को छोड़कर इसाई धर्म अपनाने के लिए प्रेरित किया जा रहा है जब इस मामले के आरोपियों के विरुद्ध थाने पर कारवाई को लेकर ग्यापन दिया गया तो हिंदू संगठन के कार्यकरता को जान से मार दिये जाने की धमकी दी जा रही है अतहब हुक्त मामले के आरोपियों पर कड़ी कारेवाही की जाए इस मोके पर हिंदू जागरन मंच के प्रांत अध्यक्ष आशीश बसू हिंदू जागरन मंच के जिला मंत्री लोकेश यादव, जनपद अध्यक्ष लाल जी डावर, संतोष राठोड, महेश जायसवाल, पूर मंडल अध्यक्ष पंशी जाट, भोजपाल दरबार, दिलीप मोहरे, रमेश गिरवाल, धन सिय करम तलाई, लकी यादव, राकेश को कोश्वाह, अशोक कुमावत, नीरज कोश्वाह सहीत कई हिंदू समाजन उपस्ते थे, धार जिले के नाल चासे विनीत जी की रिपोर्ट सरी, कल से जो धर्म परिवर्टन का चल रहा है, आज भी ग्यापन दिया, कल भी ग्यापन दिया था, कुछ धंकियां भी मिल रही है, हाँ, कुछ लोग हिंदू जागरन के कोई पदाधिकारी कल ग्यापन देने आया थे, कोई अनेल पिता गंगाराम भील नाम का लड़का, जो मियादूरूरा का रहने वाला है, उनने ग्यापन दिया था, कि सर्वो कुछ लोगों को भरगला कर, मतलब इस्साई धर्मा अपनाने के लिए कुछ मतलब प्राथना वग्यरा करवा रहा है, तो हम मेरे द्वारा ग्यापन ले लिया और तदकाल उसको कल बुलाया गया, आनिम लांके लड़के को उसको उसको रुकल गुरे दिन ठाने में बढा कर पूछताज की गई, उसके द्वारा बताया गया कि इसकी पत्त्नी बीमार की कुछ कैंसर वग्यरा चैस्ट में बताया गया था, तो वो कही से धानी में जो चर्च महां कहीं कर दा था, तो वहां क कुछना मियापुरा की थी, वला पारी मियापुरा की थी, कल जो गठना ए हुई हमांपे, कि यहां पे सार्च चर्च कबारा में काम किया जाता है, और यह कितरी लोग होए हमां की जगह, जिसके बाद में मेरको पहना मिले दो,